जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। मैं आप लोग के सामने लेके आ चुका हूं 1 नवंबर 2020 का army ka question paper. जी हां, और ये लखनऊ एआरओ सेंटर का है, ठीक है, जो लखनऊ में लड़कों ने आर्मी का एग्ज़ाम दिया है वहाँ पे। इससे पहले आपको गया का चाहे और अन्य जगह का भी पेपर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, ये जो 1 नवंबर का question paper है 2020 का, जो हाल ही में कल हुआ है, उसका मैं आपको सारा क्वेश्चन दिखाऊंगा। साथ ही मैं आपको सारा क्वेश्चन पढ़ के दिखाऊंगा, आपको ऑप्शन दिखाऊंगा, कुछ ऑप्शन पे टिक मारा है वो भी दिखाऊंगा, और आप लोग को अगर कोई आंसर अपने आप से पता करना है अपने आप से भी हल कर सकते हैं, ठीक है, अगर कोई गलत आंसर हुआ तो। चलिए स्टेप बाय स्टेप करके स्टार्ट करूंगा। और सबसे पहले बता दूं कि question paper में 60 मिनट का समय दिया गया था। General knowledge, general science, mathematics और कुछ रीजनिंग के प्रश्न थे इसमें, ठीक है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप करके सारे क्वेश्चन आपके सामने मैं पढ़ना स्टार्ट करूंगा। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन ये है, मौर्य, यहाँ पे देख सकते हैं, who is the founder of Maurya dynasty, यानी मौर्य साम्राज्य को किसने स्थापित किया था, आपको ये बताना है। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन दे रखा है, मैं अब इसे थोड़ा सा पतला कर लेता हूँ पेंसिल को, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन दिया है, ठीक है, ये पतला हो गया थोड़ा सा। हाँ, यहाँ पे ऑप्शन में आप लोग पढ़ सकते हैं किसने स्थापना मतलब इसका किया था स्थापित। अशोक है, ठीक है, उसके साथ बिंदुसार है, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य है, उसके बाद हरीश चंद्र है। तो इसमें से आपको <clears throat> सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे सी वाला मारा गया है, ठीक है। आप लोग इसका आंसर और क्वेश्चन अपने आप करिएगा। मैं आपको question paper दिखा रहा हूँ कि question paper में कैसा कैसा क्वेश्चन आया था और क्या क्या ऑप्शन है इसका। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, in which of the following cities in Indian military academy located, निम्न में से किस शहर में भारतीय सैन्य अकादमी स्थित है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, देहरादून हो गया, पुणे हो गया, दिल्ली हो गया, नागपुर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में देहरादून मारा गया है। The desert is located in which country, Thar रेगिस्तान किस देश में स्थित है। नेपाल हो गया, इजिप्ट हो गया, चाहे इंडिया हो गया, चाहे मंगोलिया हो गया, किस में स्थित है। तो यहाँ पे इंडिया मारा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इंडिया गेट कहाँ पे स्थित है, where is India Gate is located in which city. तो कह रहे हैं इंडिया गेट किस शहर में है, तो आपको ऑप्शन दिया है जयपुर, मुंबई, आगरा, दिल्ली। तो यहाँ पे दिल्ली ऑप्शन में मारा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे फटाक से पढ़ते चलेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा पांचवा है और पांचवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है, यानी दूसरी सबसे बड़ी चोटी है। कंचनजंगा, यहाँ पे गंगा पर्वत हो गया, या नंदा देवी, या केटू हो गया। तो यहाँ पे केटू मारा गया है, ठीक है। आप आंसर अपने आप से मिलाते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रहा है सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है, ठीक है। और आपके सामने चार ऑप्शन दिया है, नर्मदा, गंगा, गोदावरी, कोसी, कोसी, इसमें से आपको चुनना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The largest island in the world, संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। यहाँ पे दिया है जावा, यहाँ पे ग्रीनलैंड, क्यूबो, यहाँ पे यहाँ पे चौथा यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फटाक से। हाँ, यहाँ पे हमारा आठवां क्वेश्चन यह है, where is the largest petroleum refinery of Indian saluted, मतलब भारत की सबसे बड़ी पेट्रोल, पेट्रोलियम रिफाइनरी कहाँ स्थित है? पेट्रोलियम रिफाइनरी कहाँ स्थित है? डिगबोई है, मुंबई है, जमुनानगर है या विशाखापट्टनम है? चार वो ऑप्शन है, चारों में से आपको सेलेक्ट करना है या पता करना है कौन सा इसका सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन है, Who is the developer of social website Facebook? Facebook का निर्माण किसने किया है? तो यहाँ पे इसका आंसर है मार्क जुकरबर्ग, ठीक है। और चार ऑप्शन दिया है, सुंदर पिचाई या रतन टाटा या ग्राम बेल। अरे आज की डेट में तो 70 से 80% युवा फेसबुक पे हैं, तो इसका तो आंसर आपको मालूम ही होगा। इसी तरह आप लोग अन्य अमेजॉन हो गया, ट्विटर हो गया, मतलब अन्य का याद कर लेना, ठीक है, आर्मी का एग्जाम दे रहे हो तो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो फटाक से, यहाँ पे आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन नंबर टेन। हाँ, मेंबर लोकसभा सदस्य का चयन कैसे किया जाता है? आपको चार ऑप्शन दिया है, ठीक है, नामांकित किया जाता है, इलेक्शन कराया जाता है, मतलब चार ऑप्शन दिया है आपके सामने, इस मतलब क्लियर दिख रहा होगा, उसे पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं, महाराष्ट्र राज्य की राजधानी क्या है? महाराष्ट्र, मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उसके बाद who among the following father of king Ashoka, निम्न में से सम्राट अशोक के पिता कौन थे? ठीक है, उसमें आपका ये ऑप्शन सी दिया है, पढ़ लो, ठीक है, चंद्रगुप्त। और यहाँ पे चार और ऑप्शन दिए उसमें से चेक कर सकते हो। Who among the following is known as the iron man of India, Bharat का लौह पुरुष किसे जाना जाता है? तो सरदार पटेल, जिनकी मूर्ति बनी है, और मूर्ति कितने मीटर की है वो कमेंट में करके बताओ कि जो मूर्ति बनी है कितने मीटर इसकी लंबाई है, लास्ट में कमेंट करके मुझे बता देना, ठीक है। पहले पूरा क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ठीक है, दिल्ली किस नदी तट के स्थित है? मतलब दिल्ली किस नदी के तट पर स्थित है? चार ऑप्शन दिया है, यमुना, गंडक, सूर्य, गो, गोमती, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये पास सी मारा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं फिफ्टीन पे। Which country is known as the land of thousands lake, निम्न में से किस देश हजारों झीलों का देश कहा जाता है? किस देश को कहा जाता है? आइसलैंड, फिनलैंड, आयरलैंड, न्यूजीलैंड, किसको? यहाँ पे ऑप्शन में मारा गया है आयरलैंड को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है natural, natural source of energy, ऊर्जा का प्राकृतिक सोर्स कौन सा है? सन, सबसे ज़्यादा सन से ऊर्जा मिलती है, जो जिसे हम सोलर सिस्टम के माध्यम से लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा पानी पी लिया जाता है, उसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने मैं पढ़ता हूँ फटाक से। Question number seventeen, when a moving train stop suddenly a man tends to fall, जब एक तेज रफ्तार में गाड़ी चलती है और अचानक रुकती है तो आदमी पे क्या प्रभाव पड़ता है?
आगे की तरफ होगा या पीछे की तरफ होगा या मतलब रुक जाएगा, नीचे गिरेगा, क्या करना है वो आपको समझना है, ठीक है। साइंस पे आधारित ये प्रश्न है। रेबीज is caused by, मतलब रेबीज किसके काटने के कारण होता है या किस बीमारी से होता है, तो कुत्ते के काटने से होता है। और यहाँ पे तीन ऑप्शन और दिया है, पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number 19, which of the following is universal recipient of blood. निम्न में से कौन सा रक्त सर्वहारी है? ओ को सबसे सर्वहारी माना जाता है, ठीक है, ओ ग्रुप को शायद यहाँ पे ए भी मारा गया है, ठीक है, तो यहाँ पे ए बी मेरे हिसाब से तो शायद गलत है, लेकिन आप लोग देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं, which mirror is use in light heading of car. Motor car के हेडलाइट में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? ब्लैक, साधारण, कन्वेक्स, कनकेव। तो इन दोनों में से कोई एक है, बी पे मारा गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे फटाक से चलते हैं। Largest gland in the human body, मानव शरीर का सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो लीवर, हार्ट, किडनी, लंग्स। तो यहाँ पे यकृत शायद इसका सही है, ठीक है। कंपाउंड यहाँ पे देखिए, the component of carbon and hydrogen are called, carbon एवं हाइड्रोजन के यौगिक को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया है, हाइड्रोकार्बन हो गया, ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया, शुगर हो गया, ठीक है, या यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट हो गया। तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट मारा गया है। तो the chemical symbol of sodium, sodium का सिंबल क्या है? तो एन ए, एन ए मतलब सोडियम, ठीक है। और यहाँ पे एस डी दिया है, ओ एस ओ दिया है, एन यू दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे फटाक से चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, 25 क्वेश्चन के आसपास हो गया, 25 बस और बाकी है, लगातार बने रहिए, लाइक कर दो, दोस्तों में शेयर करो, कमेंट करो, अच्छा लग रहा है क्वेश्चन मेरे पढ़ने में तो, ठीक है। और लास्ट में जो पूछा हूँ बता देना कितना मीटर लंबाई थी। What among the following reason of heart attack, निम्न में से हृदय मतलब हार्ट अटैक का क्या कारण है? ब्लड पोटेंशियल हो गया, कोलेस्ट्रॉल हो गया, या ब्लड यूरिया हो गया, या ब्लड शुगर हो गया। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे कैस्ट्रोल सही है, ठीक है, बी वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड का अल्म का फॉर्मूला क्या होता है? यहाँ पे H two S O four मारा गया है, H two S O three दिया है, एन एच ओ थ्री दिया है, एच सी एल दिया है। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं। Which substance is use to thermometer, thermometer में कौन सा पदार्थ को इस्तेमाल किया जाता है? ऑयल हो गया, वाटर हो गया, आयरन हो गया, मरकरी हो गया। और यहाँ पर ऑप्शन में मरकरी मारा गया है, वैसे आप अपना आंसर कंफर्म कर लेना, ठीक है, खोज कर। क्वेश्चन नंबर 27 पे चलते हैं, ठीक है। Bauxite is an ore of which metal, carboxide किस धातु का अयस्क है? कॉपर हो गया, एल्युमिनियम हो गया, टीन हो गया, गोल्ड हो गया, किसका है, ठीक है। यहाँ पे बी पे मारा गया है, सही है कि नहीं आपको कंफर्म करना है अपने आप। अगर पढ़ने वाले लड़के हो तो सारे क्वेश्चनों का आंसर अपने नोटबुक में लिखो, ठीक है, गलत है सही है सबका लिखो, सब पता करो। क्वेश्चन नंबर 28 पे चलते हैं। इन our bodies ligament connect, हमारे शरीर में स्तने क्या जोड़ता है, ठीक है, इसे पढ़ लेना ठीक से। और चार ऑप्शन दिया है, muscles of skin, muscles of bones, muscles of muscles, muscles bones to bones, क्या जोड़ता है वो पढ़ना है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ये देख सकते हैं, सिस्मोग्राफी का उपयोग का क्या मापने के लिए किया जाता है? सिस्मोग्राफी से क्या मापा जाता है? भूकंप मापा जाता है, हृदय की गति मापा जाता है, विद्युत धारा मापा जाता है, ब्लड प्रेशर मापा जाता है, आपको ये पता करना है। तो मुझे तो आशा है भूकंप नापा जाता है, ठीक है, सिस्मोग्राफी से शायद। चलिए, और इन्होंने शायद बी गलत मारा है, उसे कोई मतलब नहीं है, हमें हमें खुद पता करना है कौन सा सही है। The SI unit of power, power की एसआई यूनिट क्या है, देखिए एमीटर, पावर का वाट होता है, ठीक है, पावर का वाट होता है। इन्होंने ए गलत मारा है, एम्पियर गलत मारा है, कॉलम और जूल, जूल न्यूटन का जूल होता है। चलिए आगे चलते हैं, सेक्शन सी पे चलते हैं, मैथ पे। हम मैथ पे आ चुके हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चन देखना। यहाँ पे दिया एक धनराशि दो वर्ष के पश्चात एक हज़ार चालीस रुपये हो जाती है, यदि दो वर्ष का साधारण ब्याज चालीस रुपये है तो ब्याज का दर बताइए, यानी हमें दर यानी आर, आर परसेंटेज बताना है, रेट बताना है यहाँ पे। चलो नीचे फटाक से चलते हैं। कह रहा है एक दुकानदार को छत्तीस संतरे बेचने पर चार संतरे की हानि होती है तो उसकी हानि प्रतिशत बताइए। छत्तीस संतरे बेचता है और चार संतरे की हानि होती है तो हानि प्रतिशत बताओ, मतलब चार संतरे की हानि हुई तो अंतर बटा में चार संतरा बटा में अंतर गुणते वो सौ प्रतिशत के लिए लगा दोगे, फटाक से आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल में चलते हैं। यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पे देखो कह रहा है दस सेंटीमीटर और गुणे दस सेंटीमीटर गुणे पाँच सेंटीमीटर माप करने का एक कमरे की बड़ी लकड़ी रखी जा सकती है। मतलब एक कमरे का आयताकार दिया है, मतलब एरिया कह रहा है कि एक सबसे बड़ी लकड़ी रखी जा सकती है, तो उसे तिरछा रखोगे तो उसका ऐसे ऐसे करके उसका ये वाला जो है उसका भाग निकाल देना, ये दोनों दिया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फटाक से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है फाइंड द वैल्यू ऑफ, यहाँ पे लड़के ने कुछ कर दिया है, चौंसठ पे एक बटा दो है और चौंसठ पे एक बटा दो है, कुछ ऐसे ही करके है, और इसे ऐसे ही सवाल मतलब लगा लेना एक आध दो देख के अपने से भी। कह रहा है ये question number thirty five, if a odd number is divided by five which will be the, Hindi में पढ़ देता हूँ, यदि एक विषम संख्या, एक विषम अंक पाँच से भाज्य है तो निम्न में से कौन सा अंक उसकी इकाई अंक होगी। अगर पाँच से कोई भाग जाता है तो उसके लास्ट में जरूर है कि जीरो होगा चाहे पाँच होगा, तो फटाक से पाँच को मार देना का सबसे आसान है यार। चलो नीचे फटाक से देखो, ये ठीक है, थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, उसके बाद क्वेश्चन नंबर अगला पढ़ता हूँ। हम्म, एक आयतकार की भुजा भुजाएं पाँच मीटर और चार मीटर हैं तो उसकी परिमाप बताइए। परिमाप का फॉर्मूला होता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, ठीक है, तो टू एल बी जोड़ दोगे तो पाँच चौके बीस, बीस दूनी चालीस, नहीं मतलब यही होता है, और आप आगे नि, निकाल लेना अगर मेरा गलत हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक पासा फेंका जाता है तो उसका तो उसका उसके कितने फल होते हैं? उसके छः फल होते हैं, छः आ सकता है, ठीक है। और चलिए नीचे चेंज जीरो दशमलव पच्चीस को आपको भिन्न में बदलना है, तो जीरो दशमलव पच्चीस का आप जीरो दशमलव पच्चीस है तो नीचे सौ रख दो तो एक बटा चार हो जाएगा, यहाँ पे बी वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे फटाक से चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस तक आ चुके हैं, बस दस क्वेश्चन और बचा है। देखो एक आदमी, एक आदमी को एक घड़ी छः सौ साठ रुपये में, छः सौ साठ रुपये में बेचता है, चालीस रुपये की हानि होती है तो उसका हानि प्रतिशत बताइए। सबसे आसान है, बहुत आसान आसान है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार माह का छः सौ रुपये साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलसीएम एचसीएफ आपको निकालना है, लघुत्तम समवर्त क्या ही निकालना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 पे आप देख सकते हैं यहाँ पे निम्न में से सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 245 और एक हज़ार उनतीस यानी 29 को विभाजित करने पर शेषफल पाँच बचे। तो इन दोनों का एलसीएम लेके पाँच जोड़ देना, इन दोनों का एलसीएम लेके पाँच जोड़ देना, आंसर आ जाएगा। चलो नेक्स्ट देखो, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि इसे सॉल्व करूं, बस तुम्हें सारा क्वेश्चन दिखाना है और उसका आंसर दिखाना है, और तुम मेहनत करने वाले होगे तो तुम खुद इस पेपर को करोगे। चलो ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43, यहाँ पे एक स्क्वायर रूट दिया एक सौ दो का होल स्क्वायर, इसको निकालना है तुम्हें, कितना होगा, ठीक है, तो दो का स्क्वायर चार, लास्ट में किसके चार है, इन दोनों के, इन दोनों के चार है। अब देख लो ये संख्या एक सौ दो है तो चार से अधिक ही होगी, तो ये या ये, इन्हीं दोनों में से कोई एक सही है। चलो आगे देखो, ट्रिक होना चाहिए सवाल लगाने का। देखो राम के पास पैंतालीस हज़ार रुपये थे, कुल रुपए का दो बटा पाँच भाग अपने बड़े बेटे और बची हुई संख्या में, मतलब बची हुई राशि जो है एक बटा तीन अपने छोटे बेटे को दे देता है, तो राम के पास कितने बचते हैं ये बताओ। तो इसका दो बटा पाँच एक बटा तीन को जोड़ दो, पैंतालीस हज़ार से भाग दे दो, जो बचा उसमें से पैंतालीस हज़ार में से घटा दो, जो बचेगा वही आंसर आ जाएगा। <clears throat> पैंतालीस क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्न में से किस न्यूनतम अंक को अंक का सात आठ सात से विभाजित करने पर एक पूर्ण घन होता है, ठीक है ये। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ये, अब हम आ जाते हैं रीजनिंग पे। रीजनिंग का पांच क्वेश्चन है, वो भी फटाक से देख लो। रीजनिंग का पांच क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या रहा है, यहाँ पे built is B U I L T को सिंबल से दर्शाया जाता है पाँच हैश बत्तीस एट द रेट, तो टी आर आई बी को इससे दर्शाया जाता है। तो रूल को क्या लिखेंगे, सबसे आसान है, ठीक है। यहाँ पे दिया दिया गया विकल्पों में से क्रम पूरा कीजिए। अगला क्रम कौन सा हो गया, छः तेरह पच्चीस इक्यावन एक सौ एक, अगला क्रम कौन सा होगा वो तुम्हें पता करना है। चलो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखो फटाक से। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस यहाँ पे, यदि गणेश एक पंक्ति में, गणेश एक पंक्ति के एक सिरे से सातवें स्थान पर है और, और दूसरे दूसरे सिरे से ग्यारहवें स्थान पे है तो वो कितने विद्यार्थी होंगे। अरे दोनों को जोड़ दो, ग्यारह प्लस सात कितना हो जाएगा, अठारह, अठारह माइनस एक सत्रह, टोटल सत्रह पंक्ति में लड़के हैं। चलो आगे बढ़ो, उनचास, क्वेश्चन नंबर उनचास, क्वेश्चन नंबर उनचास यहाँ पे देख लो, उनचास उनचास, हाँ उनचास, यहाँ पे उनचास देख लो। अगर ये आ, किस संग, सांकेतिक भाषा में कैट को डॉग लिखा जाता है फलान फलान, तो ये तुम मिला लेना, क्लियर दिख रहा होगा तुम्हें question paper, नहीं तो question paper भी तुम्हें दूंगा, ठीक है। अपना अपना व्हाट्सअप नंबर मुझे देना, मैं अपना व्हाट्सअप नंबर देता हूँ, उस पर अपना question paper ले सकते हो, लेकिन तुम्हें पाँच रुपये सिर्फ देना होगा question paper के, अगर चाहिए तो, नहीं तो इस वीडियो को देखो यार, लग जाएगा, कोई ज़रूरत नहीं है, अगर जिसकी इच्छा करे वो ले। यहाँ पे देखिए, एक चित्र में एक पुरुष को और संकेत करते हुए राजू कहा कि वह मेरी बेटी के पुत्र के पिता का है, तो उसका राजू से क्या संबंध है। इस क्वेश्चन को पढ़ो। अगर किसी को question paper चाहिए तो सात सौ तीस नौ सौ आठ नौ सौ आठ सैंतालीस जीरो छः। question paper तुम्हें इस व्हाट्सअप पे मैसेज करोगे, पाँच रुपये पाँच रुपये मात्र पे करोगे पेटीएम या फ़ोन पे से, तो तुम्हें question paper दे दिया जाएगा। नहीं तो इसी वीडियो को दो तीन बार देखो, question paper क्या खरीदने की ज़रूरत है, ठीक है, और सारे इसी को नोट कर डालो, ठीक है, पाँच रुपये बचाओ, ठीक है, बहुत महंगाई आ गई है लॉकडाउन के बाद। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।